नमस्कार दोस्तों, बहुत से माता-पिता का ये प्रश्न रहता है कि क्या केंद्रीय विद्यालय में नर्सरी, प्री प्राइमरी और केजी की कक्षाओं के लिए एडमिशन होता है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इसी पर बात करने वाले हैं कि क्या केंद्रीय विद्यालय में नर्सरी, प्री प्राइमरी और केजी की कक्षाओं में भी एडमिशन स्टार्ट हो गया है। नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने favourite YouTube channel three little tutor में। दोस्तों, जैसे कि आप लोग को पता है कि हम पिछले कई वर्षों से केंद्रीय विद्यालय एडमिशन पर लगातार जानकारियां आपके साथ शेयर कर रहे हैं, जो आपके बच्चे के एडमिशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। दोस्तों, हमारी सारी वीडियोज़ लगभग केंद्रीय विद्यालय एडमिशन से रिलेटेड होती हैं, जिसमें हम केंद्रीय विद्यालय एडमिशन से जुड़ी सभी महत्वपूर्ण जानकारियां आपके साथ शेयर करते हैं। दोस्तों, हमारा इस बार भी यही प्रयास है कि आने वाला सत्र जो कि 2023-24 है, इससे रिलेटेड जो भी एडमिशन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन होगी वो जल्द से जल्द सबसे पहले आपके पास लाने की कोशिश करेंगे, ताकि आप पहले से प्रिपेयर रहें और आपके बच्चे का केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन हो सके। दोस्तों, आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे माता-पिता ये प्रश्न कर रहे हैं, उनका ये जो है प्रश्न रहता है कि क्या केंद्रीय विद्यालय में जो बाल वाटिका एडमिशन होने हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये बाल वाटिका एडमिशन क्या है। दोस्तों, नई एजुकेशन पॉलिसी, नई शिक्षा नीति के अनुसार केंद्र सरकार और केंद्रीय विद्यालय संगठन ने एक नया जो है वो प्रोविज़न इंट्रोड्यूस किया है, बाल वाटिका एडमिशन। दोस्तों, पहले केंद्रीय विद्यालयों में जो एडमिशन होते थे वो class 1 से होते थे। तो class 1 से जो छोटी कक्षाएं होती हैं जैसे कि नर्सरी, प्री प्राइमरी या फिर केजी, उनको यहाँ पर बाल वाटिका माना गया है। इससे जुड़ी सभी जानकारियां मैं आपको आगे इस वीडियो में देने वाला हूं। दोस्तों, यहाँ पर जो आपको जानकारी मिलेगी बिल्कुल जेन्युइन जानकारी मिलेगी, एकदम सही सही जानकारी मिलेगी। तो दोस्तों, आप वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि बाल वाटिका एडमिशन से जुड़ी सारी जो डाउट्स हैं आपके वो क्लियर हो जाएं। तो चलिए एक एक करके सारी चीज़ें आपके साथ शेयर करते हैं और स्टार्ट करते हैं वीडियो। दोस्तों, सबसे पहले जान लेते हैं कि बाल वाटिका होता क्या है। दोस्तों, बाल वाटिका वो कक्षाएं होती हैं केंद्रीय विद्यालयों में जो होती हैं नर्सरी, केजी या फिर प्री प्राइमरी। इनको कैसे डिफाइन किया जाता है ये मैं आगे आपको बता रहा हूँ। तो सबसे पहले जान लेते हैं एडमिशन फॉर बाल वाटिका 1 2 3। दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 यानी कि नई शिक्षा नीति 2020 को ध्यान में रखकर बाल वाटिका को इंट्रोड्यूस किया गया है उन बच्चों के लिए जिनकी उम्र 3 साल से ज़्यादा है, 4 साल से ज़्यादा है और 5 साल से ज़्यादा है। इसका और भी क्राइटेरिया है जो मैं आगे आपको बताता हूँ। दोस्तों, ये जो एडमिशन होते हैं ये फ्रेश एडमिशन होते हैं और ये जो एडमिशन होंगे वो प्रायोरिटी के हिसाब से, रिजर्वेशन के हिसाब से, जैसे कि मैंने अपने पिछले वीडियो में आपको बताया कि केंद्रीय विद्यालयों में priorities चलती हैं, प्राथमिकता मिलती है, तो प्राथमिकता भी यहाँ पर लगेगी। और पिछले ही वीडियो में मैंने आपको बताया है कि रिजर्वेशन भी मिलता है, जो सरकार की तरफ से जो रिजर्वेशन है, आरक्षण, वो भी मिलता है। तो जो रिवाइज्ड KVS admission गाइडलाइन है उसके हिसाब से यहाँ पर भी प्रायोरिटी और रिजर्वेशन का जो है वो रूल लगेगा। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि बाल वाटिका 1 क्या होता है। बाल वाटिका 1 जो क्लास होती है उसके लिए जो बच्चे होते हैं उनकी जो उम्र है वो तीन साल पूरी होनी चाहिए, लेकिन चार साल से कम होनी चाहिए। मैं इसको एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ कि Balvatika 1 में एडमिशन के लिए बच्चे की जो उम्र है वो तीन साल पूरी होनी चाहिए, चार साल से कम होनी चाहिए, मतलब चार साल की नहीं होनी चाहिए, तीन से चार साल के बीच में होनी चाहिए। ओके, और ये एज कब तक काउंट होगी? ये एज जो काउंट किए जाएगा वो उस पर्टिकुलर सेशन यानी कि उस विशेष सत्र, एग्जाम्पल के तौर पर अगर तेईस चौबीस सत्र की बात करें तो दो हज़ार तेईस में इकतीस मार्च तक उसकी जो एज होगी वो काउंट की जाएगी। तो Balvatika में एडमिशन के लिए बच्चे की जो उम्र होनी चाहिए वो तीन साल पूरी होनी चाहिए, लेकिन चार साल से कम होनी चाहिए। इसी तरीके से Balvatika टू, Balvatika टू भी ये नर्सरी केजी की ही कक्षाएं हैं। तो इसके लिए जो बच्चे की उम्र होनी चाहिए वो चार साल कंप्लीट होनी चाहिए, लेकिन पाँच साल से कम होनी चाहिए, ठीक। और इसी तरीके से जो Balvatika थ्री है इसके लिए बच्चे की जो उम्र हो वो पाँच साल कंप्लीट होनी चाहिए, लेकिन छः साल से कम होनी चाहिए। ये एज का क्राइटेरिया है, इसके आधार पर कैटेगराइज किया गया है Balvatika 1 में एडमिशन के लिए, Balvatika टू में एडमिशन के लिए और Balvatika थ्री में एडमिशन के लिए। एक चीज मैं और, और आपको बता दूं, ये जो Balvatika admission इंट्रोड्यूस किया गया है केंद्रीय विद्यालयों में, ये अभी कुछ केंद्रीय विद्यालयों में लागू हुआ है दो हज़ार बाईस तेईस सत्र में। ये एज अ ट्रायल प्रोजेक्ट है देखने के लिए कि ये कितना सक्सेसफुल होता है, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली है कि आगे इसको देश भर के सभी केंद्रीय विद्यालयों में लागू कर दिया जाएगा। इससे रिलेटेड अभी कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं है। इससे रिलेटेड जो भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगी वो आपके साथ सबसे पहले शेयर करेंगे, आप इसके लिए घबराएं नहीं। तो दोस्तों इस बार बहुत अच्छा चांस है आपको अपने बच्चे का एडमिशन कराने के लिए केंद्रीय विद्यालयों में, क्योंकि Balvatika अभी एकदम नया इंट्रोड्यूस हुआ है, तो इस वजह से यहाँ पर एडमिशन के जो Chances होंगे वो हायर होंगे। आगे आपको बताता हूँ कि डॉक्यूमेंट्स वगैरह क्या लगते हैं और ये जो Balvatika क्लासेस हैं इनमें और क्या-क्या फैसिलिटीज़ होती हैं और इनको कैसे चलाया जाएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरी स्लाइड पे। दोस्तों मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि इनके लिए जो फॉर्म्स अवेलेबल थे दो हज़ार बाईस तेईस सत्र के लिए, ठीक है, मैं यहाँ पर आपसे पिछली जानकारी शेयर कर रहा हूँ क्योंकि अगली जानकारी के बारे में अभी कोई आइडिया नहीं है, लेकिन पिछली जानकारी के हिसाब से आप अपनी अगली तैयारी कर सकते हैं। तो दो हज़ार बाईस तेईस सत्र के लिए जो फॉर्म आए थे वो ऑफलाइन आए थे और कुछ टाइम के लिए आए थे और मिड सेशन में आए थे। तो दोस्तों अब तो वो चले गए, खैर अगली बार के लिए मैं आपके साथ ये जानकारी शेयर कर रहा हूँ। तो जो फॉर्म अवेलेबल होते हैं वो ऑफलाइन होते हैं, तो आप कंफ्यूजन में ना रहें, इस चीज़ को आप चेक कर लें। हमारे चैनल पर भी आपको वीडियो मिल जाएगी कि ये जो Balvatika वाले फॉर्म निकलेंगे ऑफलाइन निकलेंगे या ऑनलाइन निकलेंगे। अगर ऑफलाइन निकलेंगे तब भी मैं आपको जानकारी दूंगा वीडियो के माध्यम से, ऑनलाइन निकलेंगे तब भी मैं आपको जानकारी दूंगा वीडियो के माध्यम से।
तो दोस्तों ये जो फॉर्म है आपको कम्प्लीटली फिल करके रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स जो भी ज़रूरी कागजात हैं, दस्तावेज हैं, उनको आप लगा के उस पर्टिकुलर केंद्रीय विद्यालय में ले जाकर सबमिट करना होता है। अगर ये पूरा प्रोसेस ऑफलाइन होगा तो, ऑनलाइन होता है तो उसका प्रोसेस अलग होता है। अगर ऑनलाइन होता है इनकेस तो मैं आपके साथ वो भी जानकारी शेयर करूंगा कि कैसे आपको फॉर्म सबमिट करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सारी रिजर्वेशन की फैसिलिटीज़ मिलेगी। फॉर एग्जाम्पल जो अदर बैकवर्ड क्लास हैं उनको 27% रिजर्वेशन मिलता है, तो इन क्लासेस के लिए भी वो रिजर्वेशन जो है वो एप्लीकेबल होगा, ठीक। लेकिन यहाँ पर एक कंडीशन है कि ये जो रिजर्वेशन जो है प्रोविजन वो एप्लीकेबल होगा एंट्री लेवल ओनली, यानी कि Balvatika 1 के लिए, 2 3 के लिए ये एप्लीकेबल नहीं होगा, ठीक। उसके बाद दोस्तों admission for RT category will be done as per KVS admission guideline. RTE category होती है राइट टू एजुकेशन केटेगरी, जिसमें डिसएडवांटेज ग्रुप और आपके वीकर सेक्शंस के लोगों को कंसीडर किया जाता है। तो जो आरटी केटेगरी के एडमिशन होंगे वो भी KVS admission के गाइडलाइन के हिसाब से होंगे। KVS admission गाइडलाइन क्या है ये मैं बहुत ही जल्द आपको वीडियोस के माध्यम से शेयर करने वाला हूं, जिसमें सारी गाइडलाइन आपको बताई जाएगी। दोस्तों चैनल पर बने रहिएगा। उसके बाद दोस्तों अगला provision for admission for single girl child category. दोस्तों single girl child category होती है केंद्रीय विद्यालयों में लागू होती है, ठीक है, लेकिन इन क्लासेस के लिए single girl child category वो एप्लीकेबल नहीं होगी। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये single girl child category होती क्या है। ऐसे माता पिता जिनकी एक ही संतान हो, वो सिर्फ लड़की हो, उस लड़की के और कोई भाई बहन ना हो, तो ऐसी लड़की है वो single girl child कहलाएगी। यहाँ पर twin गर्ल्स भी हो सकती हैं, यानी कि अगर जुड़वा बहनें हैं तो उनको भी single girl child के लिए कंसीडर किया जाएगा, या फिर तीन बहनें हैं, तीन बहनें इन द सेंस कि ट्विंस हैं, ठीक है, तब उनको जो है भी single girl child जो है वो कंसीडर किया जाएगा। तो यहाँ पर फिलहाल तो single girl child category applicable नहीं होती है इन क्लासेस के लिए, ठीक। उसके बाद दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे जो आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म के साथ लगाने पड़ते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहला है, एक तो रजिस्ट्रेशन फॉर्म ही होता है जो आपको फिल करना होता है, उसमें सारी डिटेल्स फिल करनी होती हैं। उसके बाद बच्चे की डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट, जिसे कि जन्म प्रमाण पत्र बोला जाता है, ये आपके सरकारी हॉस्पिटल वगैरह से बन जाता है या फिर जन्म मृत्यु रजिस्ट्रार के ऑफिस से आपको मिल जाता है। उसके बाद दोस्तों सोशल कैटेगरी सर्टिफिकेट अगर एप्लीकेबल है तो आप जिस भी पर्टिकुलर कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, ये एससी कैटेगरी भी हो सकती है, एसटी कैटेगरी भी हो सकती है, ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर भी कैटेगरी हो सकती है और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी भी हो सकती है। तो इन कैटेगरीज से रिलेटेड सर्टिफिकेट आपको देना होगा, तभी आपको रिजर्वेशन का लाभ मिल पाएगा। तो इससे रिलेटेड सर्टिफिकेट अगर आपके पास नहीं है तो इसको जल्द से जल्द बनवा लें।
बच्चे के माता पिता का भी बनवा लें और बच्चे का भी बनवा लें। बहुत से माता पिता कहते हैं हमारा तो है लेकिन बच्चे का नहीं है। तो दोस्तों आगे ये आपको हमेशा काम देगा। एक बार आपने बनवा लिया, उसको आराम से आप रख दीजिए अच्छे से, उसके बाद वो हमेशा काम देगा, बार बार बनवाने की ज़रूरत नहीं है। तो जब बनवाना ही है तो अभी पहले से ही बनवा कर रखिए। इसीलिए मैं वीडियोज़ ही भी थोड़ी पहले ही आपके लिए लेके आता हूँ ताकि आपके डॉक्यूमेंट्स रेडी रहें। उसके बाद दोस्तों रेजिडेंशियल प्रूफ सर्टिफिकेट, यानी कि आपका निवास प्रमाण पत्र, अस्थायी निवास प्रमाण पत्र आपको देना होता है। उसके बाद दोस्तों ब्लड ग्रुप रिपोर्ट, बच्चे की एक ब्लड ग्रुप रिपोर्ट होती है जिसमें बताया गया रहता है कि बच्चे की ब्लड ग्रुप क्या है, ओ है, ए बी है, ए बी प्लस है, ओ पॉजिटिव, ओ निगेटिव। ये आपको किसी भी सरकारी अस्पताल में पचास रुपये में देके बन जाता है, आप वहाँ से इसको बनवा के रख लीजिए। उसके बाद दोस्तों टू पासपोर्ट साइज फोटोज, बच्चे की पासपोर्ट साइज की एकदम क्लियर फोटो हो वो आप बनवा के रख लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों सर्विस सर्टिफिकेट, जो सरकारी नौकरी करने वाले माता पिता हैं उनको एक सर्विस सर्टिफिकेट देना होता है, उसके हिसाब से उनको जो है एडमिशन में प्राथमिकता मिलती है। ये प्राथमिकता कैसे मिलती है, किनको मिलती है, इससे रिलेटेड वीडियोस हम थोड़ी ही देर में आपके साथ शेयर करने वाले हैं, उसमें आपको सब क्लियर हो जाएगा। तो अगर बच्चे के माता पिता सरकारी नौकरी में हैं तो उनको सर्विस सर्टिफिकेट देने से उनके बच्चे के एडमिशन में आसानी हो जाती है। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसको भी बनवा लीजिए अगर आप सरकारी नौकरी में हैं तो, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट की सरकारी नौकरी हो या फिर स्टेट गवर्नमेंट की सरकारी नौकरी हो। सेंट्रल गवर्नमेंट के PSU, institute of higher learning या फिर प्रोजेक्ट सेक्टर में आप काम करते हैं, वहाँ पर अगर आप काम कर रहे हैं तो वो भी एप्लीकेबल है। इसी तरीके से स्टेट गवर्नमेंट के अगर आप पीएसयू में हैं या फिर इंस्टीट्यूट ऑफ हायर लर्निंग में हैं तो वहाँ पे भी ये सब सारी चीज़ें एप्लीकेबल होती हैं। इससे रिलेटेड सर्टिफिकेट आप लोग बनवा लीजिए और उसका लाभ लें। दोस्तों सबसे लास्ट पॉइंट है जो मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ कि इन बच्चों की जो बाल वाटिका में एडमिशन होगा जिनका, उनकी स्कूल की टाइमिंग क्या होगी, फीस क्या होगी और चीज़ें क्या होगी। तो चलिए एक एक करके आपको बताते हैं। जो स्कूल की टाइमिंग होगी वो तीन घंटे पर डे होगी, यानी कि एक दिन में तीन घंटे की पढ़ाई होगी उनकी और हफ्ते में पाँच दिन उनका जो है वो क्लास रहेगा। मे बी दैट कि सैटरडे संडे ऑफ रहे, तो हफ्ते में पाँच दिन उनकी क्लास चलेगी और एक दिन में सिर्फ तीन घंटे उनकी क्लास चलेगी। ओके, उसके बाद दोस्तों जो वैकेशंस और ब्रेक्स होते हैं, जो छुट्टियां मिलती हैं उनको, वो केंद्रीय विद्यालय का जो एग्जिस्टिंग शेड्यूल है, यानी कि जो सभी केंद्रीय विद्यालय के बच्चों को मिलती है, उन्हीं के हिसाब से इन बच्चों को भी मिलेगी। उसके बाद दोस्तों जो यूनिफॉर्म्स हैं वो एप्लीकेबल नहीं है इन क्लासेस के लिए, मतलब आपके बच्चे को यूनिफॉर्म की ज़रूरत नहीं है, आप अच्छे अच्छे कपड़े पहना के उनको भेज सकते हैं, बढ़िया बढ़िया खूबसूरत लगेंगे वो। उसके बाद दोस्तों फीस स्ट्रक्चर जो होगा वो class 1 के सिमिलर होता है। तो class 1 का जो फीस स्ट्रक्चर है मैं मोस्ट प्रोबेबली आपको बता दे रहा हूँ 500 रुपीज़ लगते हैं, लेकिन मैं इसको ऑफिशियल तरीके से आपको बताऊंगा। एक मैं रफ आइडिया आपको दे रहा हूँ कि 500 रुपीज़ पर मंथ लगते हैं। तो इन बच्चों का भी वो 500 रुपये पर मंथ लग सकता है। और ये जो फीस जमा होगी, ये नीचे जो आप रेड कलर की लिंक देख रहे हैं, यहीं से वो फीस जमा होती है। तो दोस्तों ये इतनी जानकारी थी जो Balvatika admission से रिलेटेड थी। और एक बार मैं फिर से आपको रिवाइज कराना चाहता हूँ, अभी 2022-23 सत्र के लिए 50 स्कूलों में ये जो है लागू किया गया था, ये देखने के लिए कि इसका जो है वो एफिशिएंसी क्या है, ये कितना सक्सेस है। लेकिन मोस्ट प्रोबेबली मैं ये आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ क्योंकि ये नई शिक्षा नीति 2020 के हिसाब से इनको ध्यान में रख के ये करना है, तो इस वजह से आगे Chances हैं कि देश भर के सभी केंद्रीय विद्यालयों में ये जो Balvatika admission है ये स्टार्ट हो जाएंगे। एक बहुत ही अच्छा चांस है क्योंकि जब कोई भी चीज़ नई इंट्रोड्यूस होती है तो उसमें एडमिशन के Chances ज़्यादा रहते हैं। तो ये वीडियो एक, एक अवेयरनेस के हिसाब से आपके लिए बनाई गई है और ये जो इन्फॉर्मेशन मैं दे रहा हूँ ये एग्जिस्टिंग इन्फॉर्मेशन है, यानी कि पिछले सत्र के हिसाब से है। आगे अगर इसमें कुछ मॉडिफिकेशन होता है तो I will share with, with you. तो इसके लिए आप बिल्कुल ना परेशान रहें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने आसपास रिश्तेदार, दोस्त, मित्र, अ, सगे संबंधी जिनके साथ भी शेयर करना चाहें इसको शेयर कर सकते हैं ताकि उनके भी बच्चों का एडमिशन हो जाए, अच्छे स्कूल में पढ़ सकें। दोस्तों इसी तरीके की वीडियोस हम टाइम टू टाइम लाते रहेंगे और हमारे साथ हमारी फैमिली में बने, बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही बने रहिए। वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक ज़रूर करिएगा और आपके जो भी डाउट्स हैं आप कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। हमें इंस्टाग्राम पर आप three Little Tutor के नाम से सर्च करके वहाँ डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। आपके सभी कमेंट, सभी मैसेज का टाइम टू टाइम रिप्लाई किया जाएगा ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो। चलिए मिलते हैं फिर अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।